जो इनसां को जीने का अंदाज सिखाता है सांसों की आमद का गहरा राज बताता है जो समझाता है दुनिया कैसे इजाद हुई किस गल्ती से खारिज आदम की फर्याद हुई जो ये कहता है दुनिया को एक सजा समझो अपने होने में अल्ला की सिर्फ रजा समझो जो ये कहता है कि जो कुछ भी है फानी है कहते हैं हम जिसे कियामत वो तो आनी है कैसे होती सुभ हो कैसे शाम बताता है वो है सच्चा मजभब जो इसलाम कहाता है जहां बुराई खत्म शुरू इसलाम वहां से है अपने बंदों को उसका पैगाम महां से है एक मुकमल जिसने ये कानून बनाया है उसने अपने बंदों को हर गाम सिखाया है कैसे जीना है तुमको और कैसे मरना है इस दुनिया में रहकर क्या करना ना करना है हर अच्छी बातों का हुपम हमेजो देता है और आखरत बनवा दे ये दीन ही ऐसा है जो इनसा को एक कामिल इनसान बनाता है वो है सच्चा मजभ जो इसलाम कहाता है आज जहां में देखो तो हर और बुराई है और वदी सेने की की घंगोर लड़ाई है इनसाने दौलत को अपना धर्म बनाया है और वुनाहों को ही अपना कर्म बनाया है किसको है परवाः फराईज और वसूलों की दुनिया याद रही भूले हर बात वो नभीयों की जात पाद मेरा तेरा दंगे मारा मारी अरे फैसले के दिन की भी कर लो तैयारी इक रस्ता है जो जन्नत की राह दिखाता है वो है सच्चा मजभ जो इसलाम कहता है दुनिया में आए हो तो इनसान बनो पहले जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले जिसकी उम्मत में हो उसकी राह चलो पहले उसकी फर्मा बरदारी का नाम महबत है यही अकीदा कहलाए और यही अबादत है बेद हो या तौरेद के हो इनजील हो या कुराँ लेकिन दीने फित्रत दीने कयम एक है हाँ जो इस पर इल्जाम लगाएंगे पच्ताएंगे जब दोज़की तकलीफों को सेना पाएंगे जो सच्चा इमान यकी और इल्म बढ़ाता है वो है सच्चा मजभब जो इसलाम कहाता है वो है सच्चा मजहब जो इसलाम कहाता है देखे जो मैंने पढ़ाता है उसको इस बंद में कहने की कुशिश किये जो हजरत नू पर उत्रा इसलाम वही तो है आप मुहम्मद तक पहुँचा इसलाम वही तो है जिकर है जिस काविदों में इसलाम वही तो है और कुरान की सूरों में इसलाम वही तो है जो समझाया नभीयों ने इसलाम वही तो है दी इसला हदीसों ने इसलाम वही तो है जो इमान मुझमल है इसलाम वही तो है और इमान मुफसिल है इसलाम वही तो है जो कलमा ये तैयब पहले पहल पढ़ाता है वो है सच्चा मजभब जो इसलाम कहाता है मैं तो हिंदुस्तान में पढ़ते हूँ यहां भी पढ़ रहे हूँ मैंने सुचा बुद को पूजू रूह नहीं मानी इसको पूजू उसको पूजू क्या है मन मानी दौलत पूजा पत्थर पूजा और पशु पूजा भगवान समझना है उसका अपमान इससे तो बेतर है के तुम खुद को पहचानो बदी गुनाहों से बच जाओ बाग मेरी जानो जिसके जरे इनसा अज्र दुआएं पाता है वो है सच्चा मजभब जो इसलाम कहाता है अब देखिए जो बाते मुझे इसमें अच्छी लगी वो आप तक पहुँचा रही हो इस मजभब में दुनिया का हर राज नुमाया है जीने से मरने तक का हर तौर सिखाया है है पाबंदी कल्मों रोजों और नमाजों की हज लाजिम है और लिखी फेर इस तजगातों की इनसा के हर एक अमल की लाख दुआएं है एक एक सूरा में अल्ला की लाख शुआएं है जैसे मा बच्चे को अच्छी बात सिखाती है अकलियों ही तोहीद समझ इमान बनाती है और हिदाये जिसको दे मालिक वो पाता है वो है सच्चा मजभ जो इसलाम कहाता है और आखरी बन देखिए कि इसमें है तैजीब सदाकत और वफादारी गुंगट आँ चलने की लच्चा और पर्दादारी इस दगहरत एक सलीका और भलाई है बजबूती बहबूती जाहे सिर्फ खुदाई है ये तो बस आमाल अदब अखलाब नफासत है शिर्क नहीं है कुफर नहीं है सिर्फ अतात है बड़े बुज़र्गों की इज़त मावालित का सम्मान बच्चों को बच्पन से सिखला दे रहा है पुरान इसलिए ये धर्म हया के दिल को भाता है वो है सच्चा बच्चों को बुज़र्गों की अज़र्गों की जानते है और अपने उसकी तरजमाने की बहुत स्युक्रिया आपने एक जम्ला कहा है कि मर्द बहुत बहुत से सुन रहे हैं दाद भी मर्द दे रहे हैं मुझे मुझताफ में युसुरी याद आगे बहुता नहीं क्यों मुझताफ मुझताफ जब बहुत से सुनियेगा मुझताफ में युसुरी साब ने कहा कि में जिस बेंक में मुनाजिम ता